जय हिंद दोस्तों, मध्य प्रदेश के CURRENT AFFAIR में एक बार आपका फिर स्वागत है। यहाँ मैं आपके लिए आज फिर कुछ नए फैक्ट लेके आया हूँ जो आपके आने वाले सभी एग्जाम में बहुत ही काम आने वाले हैं। यहाँ हम देखेंगे, जैसा कि आपने सुना होगा कि हमारे भारत में हिंदुस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड ने एक प्रथा शुरू की है, एक शॉप शुरू की है, जिसमें आप देखेंगे पेट्रोल पंप पे ही आपको एक रिटेल शॉप मिलेगी जहां से आप शॉपिंग कर सकते हैं। जो आपके ज़रूरी सामान होंगी उन चीज़ों को पेट्रोल पंप के पास में ही जो रिटेल शॉप रहेगी वहां से आप खरीद सकते हैं। ये क्यों किया गया है कि जो हाईवेज होते शहर में तो आपको आसानी से वो चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप पेट्रोल पंप से खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन जो हाईवेज होते हैं और हाईवेज के आसपास जब दुकानें नहीं होती हैं तो बहुत ही दिक्कत होती है, तो इसके लिए ये किया गया है। और इसमें आप जब पेट्रोल पंप पर जाएं तो वहां आप ज़रूरत के सामान भी खरीद सकते हैं। तो ये हमारे मध्य प्रदेश में इसको हैप्पी शॉप के नाम से जाना जाता है और ये हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा शुरू किया गया है। हिंदुस्तान कॉरपोरेशन है ना लिमिटेड, HPCL, HPCL ने ये शुरू किया है। और ये इससे पहले कहाँ, मुंबई, अहमदाबाद, कोयम्बटूर और कोलकाता सहित 11 शहरों में खुल चुके हैं। हमारे यहाँ मध्य प्रदेश में ये बारहवां स्टोर है और ये मध्य प्रदेश के भोपाल में शुरू किया है। और ये किसने किया है? HPCL ने, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा। क्या नाम रखा गया है इसका? हैप्पी शॉप। तो इसको जरूर याद रखना, हैप्पी शॉप ये शुरू किया गया है, जहां आप ये एक ऐसा रिटेल स्टोर रहेगा जहां आप जरूरत के सामान खरीद सकते हैं। उसके बाद मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष चुने गए हैं। काफी लंबे समय से ये पद खाली चला आ रहा था और फाइनली इस पर मनोहर ममतानी जी को चुन लिया गया है। अब जो राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष होते हैं उनको कौन चुनता है, तो इसके लिए एक समिति बनाई जाती है राज्यपाल के द्वारा। तो इसकी नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन राज्यपाल खुद से नहीं करता, इसके लिए वो एक समिति बनाता है। अब समिति का जो मुखिया होता है वो होता है हमारा सीएम, यानी कि मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री होता है, गृह मंत्री होता है, विधानसभा का अध्यक्ष होता है और विपक्ष का नेता होता है। ये सभी लोग मिलके किसी एक व्यक्ति को सिलेक्ट करते हैं और उस पर फाइनली मोहर लगाता है आपका राज्यपाल। अब राज्य मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष बन कौन सकता है, तो इसमें जो आपके हाई कोर्ट के जो रिटायर्ड जज होते हैं वो बन सकते हैं। तो ये अभी कुछ नए नियम आए हैं, पहले सिर्फ रिटायर्ड जज बन सकते थे, अब लेकिन जो है मुख्य न्यायाधीश के अलावा जो जज हैं वो भी बन सकते हैं, रिटायर्ड के साथ साथ करंट में है वो भी बन सकते हैं। तो इसमें ये कुछ परिवर्तन हुए, इनको आप जरूर देख लेना।
मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग का गठन 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया है। उन्नीस सौ तिरानवे के बाद ही ये सारे राज्य मानव अधिकार आयोगों के गठन हुए हैं भारत में। तो हमारे यहाँ का कब हुआ है? 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को। मानव अधिकार आयोग काम क्या करता है? तो जो हमारे ह्यूमन राइट्स होते हैं, मानव अधिकार आयोग, मानव अधिकारों का जब उल्लंघन होता है तो उसकी शिकायत हम थाने के साथ साथ जाके मानव अधिकार आयोग को भी कर सकते हैं। हमारे संविधान के द्वारा हमें छह प्रकार के जो है राइट्स दिए गए हैं, उनमें से किसी का भी उल्लंघन हो, खासकर आपके स्वतंत्रता के जो राइट्स मिले हैं आर्टिकल 19 से लेके 22, 19 में कुछ छह आर्टिकल दिए गए हैं, छह बातें बताई गई हैं वो, और आर्टिकल 21 जो हमें गौरवपूर्ण जीवन जीने का अधिकार देता है, उसके यदि किन्हीं चीज़ों का उल्लंघन हो तो आप इस चीज़ को लेके शिकायत लेके कहाँ जा सकते हैं? मानव अधिकार आयोग के पास जा सकते हैं। तो अभी हाल ही में 25 दिसंबर 2022 को मनोहर ममतानी को मध्य प्रदेश राज्य मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग का गठन कब किया गया है? तो 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया है। ये बातें जरूर याद रखना है, ठीक है। उसके बाद अगला जो फैक्ट हमारा जल महोत्सव, तो जल महोत्सव का ये सेवंथ एडिशन है जो कि हमारे मध्य प्रदेश के खंडवा जिले के जो इंदिरा सागर जो है, इंदिरा सरोवर या इंदिरा सागर डैम है, उसके पीछे एक आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया गया जिसको हनुवंतिया टापू बोलते हैं। इसे भारत का सॉरी मध्य प्रदेश का एक्वा शहर कहते हैं, मध्य प्रदेश का मिनी स्विट्जरलैंड कहा जाता है या मिनी गोवा के रूप में इसे जाना जाता है। ये 2016 से मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जल महोत्सव मनाया जाना शुरू किया है और ये सातवें नंबर का था। ये जो आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया है उस डैम के पीछे, वहाँ हर एक प्रकार की वाटर एक्टिविटी करवाई जाती है, टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए क्रूज चलाए जाते हैं। उसके अलावा जो है आपके वहाँ पर रिसोर्ट टाइप के बनाए जाते हैं अस्थायी, ताकि जाके लोग वहाँ रहें और उन चीज़ों का आनंद ले सकें। तो ये सातवां एडिशन है। उसके अलावा मध्य प्रदेश में जो गांधी सागर डैम है चंबल में, वहाँ भी जल महोत्सव शुरू करना प्रस्तावित किया गया है। उसके बाद आठवें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस पर रसीदा भी रसीदा भी को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, किया जा चुका है और ये 2018 के लिए इनको सिलेक्ट किया गया था। रसीदा भी ये मंदसौर से हैं और ये क्या करती हैं, हमारे मध्य प्रदेश की बहुत ही फेमस एक कला है जिसको हम बाग प्रिंट्स बोलते हैं। तो ये बाग प्रिंट्स की बहुत ही फेमस कलाकार हैं और बाग प्रिंट्स जो कि आपके कपड़ों पर चित्र बनाए जाते, कपड़ों के अलावा दीवारों पर बाग प्रिंट्स में आपने देखा होगा एक बाग प्रिंट्स का लोगो है जो कि मध्य प्रदेश के जीआई टैग में भी शामिल है। इस टाइप का एक डिजाइन होता है जिसमें आप बहुत सारे डिजाइन मिक्स करके जो है ये डिजाइन बनाते हैं अलग अलग, है ना। तो आजकल जो लड़कियों के द्वारा मेहंदी लगाई जाती है उसमें भी इस टाइप का डिजाइन होता है। तो इस टाइप की ये डिजाइन होता है जो बाघ प्रिंट्स पर बनाए जाते हैं। तो रसीदा बी बाघ प्रिंट्स की फेमस कलाकार हैं। बाघ प्रिंट्स के फाउंडर हमारे मध्य प्रदेश में इस्माइल सुलेमान और फारूक खत्री जी रहे हैं, उन्हीं की परिवार की हैं ये। तो उनको जो है ये राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। कौन से नंबर का? आठवें नंबर का दिया गया है। अब हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? तो मध्य प्रदेश में जो है हैंडलूम डे सात अगस्त को मनाया जाता है। सात अगस्त को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 1905 में सात अगस्त से ही जो बंगाल विभाजन हुआ था उसके खिलाफ में आंदोलन चला था, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन, जिसमें जो सरकारी चीजें थी उनको जलाया गया था, उनको उपयोग पर रोक लगाने के लिए मूवमेंट चला था, क्योंकि अंग्रेजों ने बंगाल विभाजन किया था किसके नाम पर, कि यहाँ पर जो है दिक्कत हो रही है प्रशासन के नाम पर, लेकिन मेन उद्देश्य क्या था कि वहाँ क्रांतिकारी गतिविधियाँ ज़्यादा होने लगी थी, उनको रोकना था। तो ऐसे आरोप लगा के उनने बंगाल का विभाजन कर दिया था, जिसके खिलाफ में पूरे भारतीय जो है एक एकजुट हुए थे। सात अगस्त से बंगाल क्षेत्र में हर चौराहे पर जो अंग्रेजी वस्त्र थे, अंग्रेजी परिधान, अंग्रेजी चीजें थी, उनकी होलियां जलाई जा रही थी, लोग एकजुट होके आए थे। इसीलिए हम सात अगस्त को क्या मनाते हैं? हैंडलूम डे या हथकरघा दिवस। तो मध्य प्रदेश में बहुत ही फेमस प्रोडक्ट है बाघ प्रिंट, जिसको रसीदा बी जो है इस की कलाकार हैं और उनको जो है कौन से नंबर का आठवां राष्ट्रीय सम्मान दिया गया है, तो ये याद रखना। फिर Madhya Pradesh civil aviation, Madhya Pradesh civil aviation training देने वाला देश का पहला शैक्षणिक संस्थान कौन है? एम आई टी एस। तो सिविल एविएशन की ट्रेनिंग देने वाला देश का पहला जो संस्थान है वो Madhav institute science and technology centre, आपने सुना होगा, ये हमारे ग्वालियर में, जहां अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि उसमें देश का पहला ड्रोन स्कूल भी खोला गया है। अब वहीं पर सिविल एविएशन आपकी जो एयरक्राफ्ट से जो फ्लाइट्स रहेंगी उसके लिए डिप्लोमा, उसके लिए कोर्स करवाए जाएंगे। जैसा कि आपको पता होगा कि जो अभी हमारे देश के वर्तमान एयरक्राफ्ट से या आपके एरोप्लेन या आपके एयरपोर्ट्स वाले जो मंत्री हैं ना, नागरिक उड्डयन मंत्री, वो कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं। तो ग्वालियर में ही बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। ग्वालियर में ही अभी प्रदेश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनाया जा रहा है। वहाँ का जो आपका एयरपोर्ट था उसी में एयरपोर्ट की और हवाई पट्टियाँ बढ़ाई जा रही हैं और वैसे करके वो प्रदेश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बन जाएगा। अभी प्रदेश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट आपका इंदौर का है। इंदौर का कौन सा? अहिल्याबाई एयरपोर्ट है ना, अहिल्याबाई होलकर के नाम से। उसके बाद फिर देश में सबसे बड़ा एयरपोर्ट, लॉजिस्टिक एयरपोर्ट प्लस आपका पैसेंजर, वो देवास में बनाया जाएगा। लेकिन यहाँ वाले जो राजमाता विजया राजे के नाम से है, उसमें ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है। तो वहीं सिविल एविएशन की ट्रेनिंग दी जाएगी, जो एयरक्राफ्ट के लिए, पैसेंजर के लिए जो रहते हैं उनके लिए कुछ डिप्लोमा कोर्स शुरू करवाए जाएंगे। किसमें? माधव इंस्टीट्यूट में, जो कि ग्वालियर में है। फिर मध्य प्रदेश को कृषि अवसंरचना कोर्स 2022 में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो ये आ, क्या है? अवसंरचना यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड जो आपकी सुविधाएं दी जाती हैं उसके लिए मध्य प्रदेश को ये प्रथम स्थान मिला है। मध्य प्रदेश में खेती के लिए शिवराज सिंह सरकार के द्वारा बहुत सी प्रकार की योजनाएं निकाली गई, बहुत सी प्रकार का बजट दिया गया है, जिस कारण से ये प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो ये याद रखना। फिर इंदौर जिले में जो है नमकीन क्लस्टर बनाया जाएगा, ये प्रस्तावित किया गया है। तो नमकीन क्लस्टर कहाँ बनाया जाएगा? इंदौर शहर में बनाया जाएगा। उसके अलावा भी और जगह प्रस्तावित किए जाने की योजना है, लेकिन अभी कहाँ किया गया है? तो अभी इंदौर में किया गया है। नमकीन क्लस्टर क्या होगा? एक प्रकार से ये नमकीन पार्क है, जहां नमकीन से रिलेटेड बहुत सारी इंडस्ट्रीज, बहुत सारे उद्योग लगाए जाएंगे और वो उद्योग क्या करेंगे? नमकीन को बनाने का काम करेंगे। इसलिए नमकीन क्लस्टर कहाँ? इंदौर। इंदौरी सेब आपने खाया होगा, सुना होगा, तो उससे आप रिलेट कर सकते हैं। फिर मध्य प्रदेश सरकार द्वारा पांच जिलों में पीपीटी मॉडल आधारित चिकित्सा महाविद्यालय की शुरुआत की जा रही है। सिवनी में बहुत पहले पीपीटी आधारित चिकित्सा महाविद्यालय शुरू किया जा चुका है। ये ट्रिपल पी या पीपी क्या होता है? तो ये जो है प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप कहलाता है, ठीक है, पीपीपी, ठीक है, ट्रिपल पी इसको बोलते हैं। तो ये है प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप, जिसमें आपके सरकार के साथ साथ कुछ प्राइवेट लोगों से भी पैसा लिया जाता है, प्राइवेट ग्रुप्स होते हैं। इन दोनों लोगों का पैसा, दोनों समूहों का पैसा मिलके उस संस्था या उस स्ट्रक्चर को डेवलप करती है। तो ये ट्रिपल पी आधारित मॉडल है जो कि बहुत ही सक्सेसफुल है और देश में कई जगह इससे बहुत सारी चीजें चलाई जा रही हैं, ट्रिपल पी आधारित। तो ये क्या शुरू किए जा रहे हैं? चिकित्सा महाविद्यालय, ठीक है। तो ये आपके कहाँ कहाँ स्थापित किए गए हैं? भोपाल, इंदौर, जबलपुर, बालाघाट और कटनी में है, ठीक है। फिर हाल ही में जो है मिसेज मध्य प्रदेश 2022 का गोल्ड किसने जीता है? मिसेज मध्य प्रदेश 2022 का ये तमन्ना कुरैशी ने ये टाइटल लिया है, मिसेज मध्य प्रदेश 2022। किसने? तमन्ना कुरैशी। तो ये जरूर याद रखना, तमन्ना कुरैशी ने जो है 2022 का मिसेस मध्य प्रदेश अवार्ड जीता हुआ है। फिर मध्य प्रदेश का पहला पक्षियों का अस्पताल कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो वो भोपाल शहर में किया जाएगा। मध्य प्रदेश का पहला पक्षियों का हॉस्पिटल, तो आप देखेंगे भोपाल में जो वन विहार है, वन विहार प्रदेश का एकमात्र चिड़ियाघर है। वन विहार जो नेशनल पार्क, इसे three in one national park कहा जाता है, जिसमें आप चिड़ियाघर भी देखेंगे, नेशनल पार्क भी देखेंगे और रेस्क्यू सेंटर भी देखेंगे।
अब रेस्क्यू सेंटर क्या होता है कि प्रदेश में कहीं भी कोई भी जानवर घायल होता है तो उसको रेस्क्यू, उसका इलाज करने के लिए वन विहार लाया जाता है। वन विहार एक छोटा सा नेशनल पार्क है और बाड़े में वो उसमें डाल दिया जाता है, वहाँ आसानी से उसे रेस्क्यू, आसानी से उसे इलाज किया जा सकता है। तो उसी कारण जो है पक्षियों का अस्पताल भी कहाँ बनाया जा रहा है, तो ये भोपाल में बनाया जा रहा है। हाल ही में अभी मध्य प्रदेश में प्रदेश का सबसे बड़ा पशु चिकित्सालय कहाँ खोला गया है, तो वो पालपुर कूनो नेशनल पार्क में, क्योंकि वहां पर चीते आए थे। ठीक है, एक चीते की डेथ हो गई और चार नए शावकों ने जन्म दिया है। तो वर्तमान में मध्य प्रदेश में 23 चीते हैं। कितने हैं? 23 चीते हैं। ठीक है, तो ये पक्षियों का। अच्छा, और वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं, है ना, भारत का पक्षी मैन जो है, तो आपने सलीम का नाम सुना होगा ना, तो आ, सलीम खान करके हैं वो ना, तो उनको जो है वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है ना, वो याद रखना। सलीम नेशनल पार्क भी है उन्हीं के नाम से है, कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, तो अमृत सरोवर योजना के उत्कृष्ट क्रियान्वयन के लिए देश में मध्य प्रदेश को कौन सा स्थान दिया गया है? दूसरा। अमृत सरोवर योजना जो कि पूरे भारत में चलाई गई थी, अमृत सरोवर योजना के तहत बोला गया था कि हर जिले में 75 सरोवर बनाए जाएं, 75 जो तालाब हैं उनको सही किया जाए, सुरक्षित किया जाए। तो इसमें इसको इम्प्लीमेंट करने में मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर है? दूसरे स्थान पर है। तो ये फैक्ट याद रखना है आपको। फिर उसके बाद दिव्या पाटीदार जोशी जो कि रतलाम की है, इनने Mrs Universe Central Asia, Mrs Universe Central Asia का खिताब जीता है। किसने? दिव्या पाटीदार ने। तो इनको याद रखना है। फिर नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता को, अब नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता क्या कहलाती है? जो आपकी रिन्यूएबल एनर्जी कहलाती है। रिन्यूएबल एनर्जी ऐसी एनर्जी जिसे हम फिर से <clears throat> रिक्रिएट कर सकें। ठीक है, एक नॉन रिन्यूएबल होती है जैसे आपकी कोयला वाली हो गई, ठीक है, जो पुराने तरीके थे, लेकिन आजकल रिन्यूएबल एनर्जी पर जोर दिया जा रहा है ताकि हमारा पर्यावरण भी नुकसान ना पहुंचे और जो हमारे फॉसिल फ्यूल है वो भी हमें बचे रहें, ख़त्म हो जाएंगे तो फिर वैसे भी नहीं मिलने वाले हैं। फॉसिल फ्यूल एक ना एक दिन ख़त्म होना ये सबको पता है। उसके अलावा फिर क्या ऑप्शन रहेगा, तो इस कारण जो है रिन्यूएबल एनर्जी पर दो जोर दिया जा रहा। रिन्यूएबल एनर्जी में आप देखेंगे सोलर एनर्जी आ जाती है, विंड एनर्जी आ जाती है, ये जो है रिन्यूएबल एनर्जी के सबसे बड़े सोर्स है। तो मध्य प्रदेश में सोलर एनर्जी के लिए बहुत ज़बरदस्त काम किया जा रहा है बहुत सारी जगह, जैसे कि अभी आप देखेंगे मुरैना में जो है प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी प्लांट लगाया जाएगा, जहां 2000 से भी ज़्यादा मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। लेकिन हाल ही में आप देखें तो रीवा वाला है जो कि सबसे बड़ा सोलर पार्क है। तो प्रदेश का, प्रदेश के साथ साथ देश का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क भी आपका कहाँ है? ओमकारेश्वर में है ना। तो ऐसे जो रिन्यूएबल सोर्स हैं उसके लिए आ, काम किया जाएगा, उसको बढ़ावा दिया जाएगा। तो <clears throat> मध्य प्रदेश में कितनी बीस हजार मेगावाट रिन्यूएबल एनर्जी बनाने का लक्ष्य कब तक? 2027 तक, ठीक है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने ये टारगेट रखा है कि 2027 तक हम 20,000 मेगावाट रिन्यूएबल एनर्जी, नॉन रिन्यूएबल नहीं, रिन्यूएबल एनर्जी को अचीव करेंगे, ठीक है। तो इसको याद रखना। फिर यही फैक्ट जो अभी बताया था कि प्रदेश का सबसे बड़ा, जो देश का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जाएगा वो कहाँ बनाया जाएगा? वो बनाया जाएगा आपके देवास में। अब देवास में ही क्यों बनाया जाएगा? तो आप देखेंगे देवास मध्य प्रदेश के कहाँ, मालवा क्षेत्र में आता है और इसके दोनों तरफ कौन से शहर हैं? तो इसके एक तरफ आप देखेंगे भोपाल, यहाँ आपका देवास, इस तरफ आपका भोपाल सीहोर है, यहाँ आपका इंदौर है। और मध्य प्रदेश का जो औद्योगिक क्षेत्र है वो कौन सा कहलाता है? मालवा, है ना। इंडस्ट्रियल कैपिटल इंदौर कहते हैं। और सबसे ज्यादा उद्योग कहाँ होते हैं? मालवा में ही होते हैं। और जब उद्योग हैं तो उनसे प्रोडक्ट बनाए जाएंगे और प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाएगा, भेजना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे बड़ा लॉजिस्टिक एयरपोर्ट बनाया जा रहा है। लॉजिस्टिक जिसमें आपके, जिनको हम कार्गो भी बोलते हैं, लॉजिस्टिक जिसमें आप सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करते हैं। तो सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जिसमें लॉजिस्टिक भी रहेगा और सवारी पैसेंजर वाला भी रहेगा, ये कहाँ बनाया जाएगा? ये देवास में बनाया जाएगा, तो इसको याद रख लेना। फिर हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने एक अनाउंसमेंट और की है कि जो किसान देसी गाय को पालता है उसको नौ सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा, है ना। तो इससे क्या होगा, जो हमारी देसी गाय है उनको पालने में और ज़्यादा प्रोत्साहन मिलेगा, किसान ज़्यादा से ज़्यादा देसी गायों को पालेंगे, है ना। तो मध्य प्रदेश सरकार ने क्या अनाउंस किया है कि जो किसान देसी गाय को पालेगा उसे नौ सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा। कुछ दिन पहले हमने Current AFFAIR में पढ़ा हुआ था कि जो मध्य प्रदेश की तीन विशेष पिछड़ी जातियां हैं, ठीक है, पिछड़ी जनजातियां, कौन कौन सी? भारिया है, बैगा है, सहरिया है। इनको मध्य प्रदेश सरकार दो दो पशु दे रही है। कितने परसेंट सब्सिडी पर? 75 परसेंट ना, तो ऑलमोस्ट फ्री ही दे रही है, जिसमें आपके दो पशु यानी कि दो कोई भी पशु, ज्यादातर गाय के लिए चर्चा की जा रही है कि कौन से दो पशु दी जाएंगे, गाय दी जाएंगी ताकि उनकी आर्थिक स्थिति भी सुधरे और अपने जीवन स्तर को वो सुधार सकें। तो कौन सी तीन पिछड़ी जनजातियां हैं? भारिया है, बैगा है, सहरिया। तो बैगा से शुरू किया गया। बैगा हमारे मध्य प्रदेश के कहाँ, मंडला डिंडौरी में रहती है, तो ये योजना कहाँ से, मंडला से शुरू की गई है, तो इसको याद रखना है आपको।
ठीक है, तो ये जो है मध्य प्रदेश के फेमस फेमस फैक्ट हैं। फिर सांची दुग्ध का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया? सांची दुग्ध, सांची दुग्ध हमारे यहाँ एक ब्रांड है ना, जैसे आप देश में देखेंगे अमूल है, मध्य प्रदेश का कौन सा दुग्ध ब्रांड है? सांची है। तो सांची दुग्ध का ब्रांड एम्बेसडर किसको? मेघा परमार को बनाया गया है। मेघा परमार जिनने अभी माउंट एवरेस्ट और पर्वतारोही हैं, इनने बहुत से विश्व के पर्वतों को चढ़ाई की है, है ना। तो मेघा परमार को सांची मिल्क का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अब आप देखेंगे मध्य प्रदेश मिल्क प्रोडक्शन में कौन से नंबर पर है, तो मध्य प्रदेश मिल्क प्रोडक्शन में तीसरे नंबर पर आ गया, पहले चौथे नंबर पर था, अभी वर्तमान में तीसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर आपका उत्तर प्रदेश है, क्योंकि पूरे भारत में सबसे ज्यादा पशुओं की संख्या कहाँ? उत्तर प्रदेश में है, है ना। तो milk production number one Uttar Pradesh है। दूसरे नंबर पर राजस्थान आया है, जो कि बहुत ही चौंकाने वाला है, क्योंकि ज्यादातर पंजाब या हरियाणा की रहती थी रैंकिंग, लेकिन इस बार राजस्थान आ गया। और तीसरे नंबर पर कौन है? हमारा मध्य प्रदेश है। ठीक है, तो जो पशु गणना है दो हज़ार उन्नीस की है, उसको जरूर आप देखना, बीसवें नंबर की है। उसमें हमारे मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा पशुधन में गाय पाई जाती है, लेकिन जो पिछली जनगणना और इस बार की जनगणना है उसमें गायों में ज्यादा वृद्धि नहीं हुई है, कमी ही ये पाई गई है परसेंटेज वाइज। ठीक है, तो सांची दुग्ध का जो ब्रांड एम्बेसडर है वो किसे बनाया गया है? मेघा परमार को बनाया गया है। फिर उसके बाद राष्ट्रीय शहरी जैव विविधता संरक्षण सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? इंदौर में किया गया है। तो आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश में बायोडायवर्सिटी एक्ट कब दो हज़ार दो में लाया गया था। तो सबसे पहले ये बायोडायवर्सिटी होती क्या है, जैव विविधता क्या कहलाती है? विविधता जहां भिन्न भिन्न प्रजाति की चीजें पाई जाती हैं उसको हम विविधता बोलते हैं। अब जैव, तो यहाँ आपका उस इकोसिस्टम जहां विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे और उनके साथ अलग अलग प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं तो उसे बायोडायवर्सिटी कहलाती है। और इसी बायोडायवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए भारत सरकार क्या बनाती है? बायो रिजर्व बनाती है, है ना। जैसे हमारे भारत में अठारह बायो रिजर्व, उसमें से तीन बायो रिजर्व हमारे मध्य प्रदेश में, पचमढ़ी है आपका, पन्ना है, अमरकंटक है, ये तीन बायो रिजर्व हैं। तो यहाँ बायोडायवर्सिटी एक्ट मध्य प्रदेश सरकार दो हज़ार दो में लाई थी, बायोडायवर्सिटी बोर्ड मध्य प्रदेश सरकार ने दो हज़ार पाँच में बनाया था। अब यहाँ राष्ट्रीय शहरी जैव विविधता संरक्षण, उसको कैसे कंजर्व किया जाए, ये हमारी जो डाइवर्सिटी है इसको खत्म होने से कैसे बचाया जाए, इसके लिए सम्मेलन किया गया था। कहाँ किया गया था? इंदौर में किया गया था। तो डाइवर बायोडाइवर्सिटी में मेन फ्लोरा और फ्यूना ही होते हैं, तो इनको कैसे बचाया जाए, इस पर चर्चा की गई थी। ठीक है, तो इसमें सबसे ज़्यादा बड़ा जो फैक्ट होता है वो क्लाइमेट चेंज है, पर्यावरण जो परिवर्तन हो रहा है जिसके कारण धीरे धीरे डाइवर्सिटी खत्म हो रही है, तो उसको बचाने के प्रयास किए जाएं, क्या किया जाए उसके लिए सम्मेलन, उसके लिए ये सम्मेलन कहाँ हुआ था आयोजित? इंदौर में हुआ था, तो इसको याद रखना। फिर कायाकल्प अभियान का शुभारंभ कहाँ से किया गया था? तो ये हमारे भोपाल से किया गया था। कायाकल्प, जिसमें हॉस्पिटल को पूरा कायाकल्प किया गया है ताकि लोग प्राइवेट हॉस्पिटल ना जाके जो है गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाएं, और इसके लिए विदिशा के हॉस्पिटल को 50 लाख रुपए भी दिया गया था। पूरे प्राइवेट हॉस्पिटल की तर्ज पर ये बनाया जाता है, जिसमें ओपीडी से लेके हर एक व्यवस्था बहुत दुरुस्त की जाती है ताकि पेशेंट, मरीज और उनके साथियों को किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। तो ये कायाकल्प अभियान था। तो ये आज हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIR था, तो इसको देखें, पढ़ें और जो भी दिक्कत हो, है ना, अभी एक फैक्ट और है ना, तो उसको और देख लेते हैं। तो ये <clears throat> Yashwant सागर झील को रामसर साइट में क्या किया गया है, शामिल किया गया है। यशवंत सागर झील कहाँ है? हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर में। यशवंत राव होलकर का नाम आपने सुना होगा, उन्हीं के नाम पर यशवंत सागर है। तो यशवंत सागर झील को किसमें शामिल किया गया है? रामसर साइट्स में शामिल किया गया। अब ये रामसर साइट होती क्या है? तो ये जो है आपके आर्द्र भूमि क्षेत्र एरिया कहलाते हैं या वेटलैंड एरिया, जिनको इस साइट में शामिल किया जाता है। तो 2 फरवरी 1971 को एक सम्मेलन हुआ था। कब सम्मेलन हुआ था ये? दो फेब, है ना, 2 फरवरी 1971 को। कहाँ? रामसर। रामसर आपका शहर है कहाँ का? ईरान का। रामसर ईरान में ये आपका सम्मेलन हुआ था, जिसमें पूरे विश्व के वैज्ञानिक आए थे और उनने जो है कुछ ऐसे क्षेत्र रिजर्व करने के लिए चिन्हित किए थे जो <laughs> कम से कम आठ महीने नमी के कांटेक्ट में रहें और ज़्यादा से ज़्यादा बारह महीने पानी में डूबे रहें, है ना, लेकिन मिनिमम आठ महीने नमी के कांटेक्ट में रहें। तो वहाँ एक अलग प्रकार की वनस्पति, अलग प्रकार की डाइवर्सिटी डेवलप होती है और उसी को संरक्षित करने के लिए रामसर साइट्स का दर्जा दिया जाता है। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में ये सम्मेलन हुआ था, उन्नीस सौ पचहत्तर से इम्प्लीमेंट हुई है। और भारत की पहली रामसर साइट्स की जो झील है वो कौन सी? चिल्का झील है। तो ऐसे भारत में रामसर साइट्स में कितने प्लेस शामिल हैं इंडिया के? तो इंडिया के टोटल 75 प्लेस हैं रामसर साइट्स में। कितने प्लेस हैं? पचहत्तर प्लेस हैं। और इंडिया में मध्य प्रदेश के कितने हैं? तो मध्य प्रदेश के चार हैं। ठीक है, चार में सबसे पहले जो आपका भोज यानी कि जो बड़ा तालाब है आपका भोपाल का, उसको भोज वेटलैंड के नाम से शामिल किया गया था। फिर उसके बाद जो है आपका सिरपुर तालाब हो गया था बहुत पहले, जो कि इंदौर का है। फिर तीसरे नंबर पर आपका सांख्या सागर झील, ठीक है, सांख्या सागर झील जो कि आपके शिवपुरी में है, और ये माधव सागर, माधवराव सिंधिया के द्वारा दो झीलों का निर्माण करवाया गया था। एक्चुअली माधव नेशनल पार्क आप जब पढ़ते हैं तो माधव नेशनल पार्क में एक मनिहार नदी है, उस मनिहार नदी पर 1918 में माधवराव सिंधिया ने डैम बनवाया था। उस डैम के पीछे दो झीलों का निर्माण करवाया था, एक आपकी माधव सागर झील और एक सांख्या सागर झील। माधवराव सिंधिया और उनकी पत्नी सांख्या राजे सिंधिया, दोनों के नाम से। दोनों की समाधि भी कहाँ है? सांख्या राजे जो झील है उसके किनारे स्थित। ये क्वेश्चन भी व्यापम कई बार पूछ चुका है। तो इसी सांख्या सागर झील में बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। अब ये बायोडाइवर्सिटी वेटलैंड ये कैसे बना? क्योंकि वो आपका रिजर्व एरिया है, वो माधव नेशनल पार्क के अंदर आता है, इसलिए यहाँ मछलियों की सबसे ज्यादा प्रजातियां हैं, ठीक है। तो इसमें आपका इसको भी शामिल कर लिया गया है। और चौथी साइट कौन सी है? यशवंत, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। पहली आपकी भोपाल हो गई ना, एक आपकी भोपाल का भोजताल हो गया, फिर दो इंदौर के हैं, एक यशवंत सागर है और एक सिरपुर तालाब है, और एक आपका शिवपुरी का सांख्या सागर। तो ये चारों प्लेस मध्य प्रदेश के जो कि रामसर साइट में शामिल हैं। और भारत के टोटल कितने हैं? 75 हैं। 2 फरवरी को वेटलैंड डे घोषित या आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 2 फरवरी को ही ये बैठक हुई थी 1971 रामसर में, इराक में, ठीक है। तो ये आज का हमारा मध्य प्रदेश का करंट अफेयर है। कैसा लगा इसको आप जरूर बताएं कमेंट करके। धन्यवाद।